स्वदेशी पाठ का प्रश्न उत्तर करेंगे। पहला प्रश्न है, कविता के शीर्षक की सार्थकता स्पष्ट कीजिए। स्वदेशी शीर्षक सार्थक है क्योंकि इस कविता में स्वदेशी को स्वदेशी वस्तु से नफरत जैसी हो गई है। अपने देश के नाम सुनकर यहाँ के लोग लज्जा अनुभव करते हैं। संपूर्ण कविता में स्वदेशी वस्तु से अलग भारतीयों को दिखाया गया है। अतः हम कह सकते हैं कि स्वदेशी शीर्षक यथार्थ है। दूसरा प्रश्न है, कवि को भारत में भारतीय क्यों नहीं दिखाई पड़ती है? कवि को भारत में भारतीयता क्यों नहीं दिखाई पड़ती है? उत्तर लिखेंगे, भारत के लोगों का स्वभाव, रीति रिवाज, परंपरा, लगाव सब अंग्रेजी हो गया है। हिंदू हो या मुसलमान, सभी अंग्रेजी जैसी वस्तु का उपयोग करते हैं। भारतीयों की पहचान पाना भी मुश्किल हो गया है। विदेशी पढ़ाई, विदेशी बुद्धि, विदेशी चाल ढाल सर्वत्र दिखाई पड़ती है। बाजार में भी जब हर जगह विदेशी वस्तु ही पसरी दिखती हैं। इस प्रकार कवि को भारत में भारतीयता नहीं नजर आती है। तीसरा प्रश्न है, कवि समाज के किस वर्ग की आलोचना करता है और क्यों? कवि समाज के प्रबुद्ध वर्गों की आलोचना करता है क्योंकि प्रबुद्ध जन अपने वर्ग के बुद्धिमान कहलाते हैं और भारतीय लोग विदेशी विद्या पढ़कर, विदेशी बुद्धि पाकर अपने चाल ढाल को भी छोड़ देते हैं। उनको विदेशी चाल ढाल बड़ी अच्छी लगती है। अर्थात प्रबुद्धि वर्ग लोगों में भारतीयता नाम का चीज कहीं नहीं दिखाई पड़ता है। चौथा प्रश्न है, कवि नगर बाजार और अर्थव्यवस्था पर क्या टिप्पणी करता है? कवि भारत के नगर बाजार और अर्थव्यवस्था पर टिप्पणी करते हुए कहा कि सब पर विदेशी वस्तु हावी है। जब जगह जगह विदेशी वस्तु बिकता है, स्वदेशी वस्तु का बाजार कहीं भी नहीं दिखता है। कारण अर्थव्यवस्था ही बिगड़ गया है। पांचवा प्रश्न है, नेताओं के बारे में कवि की क्या राय है?
भारतीय नेताओं के बारे में कवि की राय है कि इन नेताओं को भारतीय या भारतीयता कहनाने में भी शर्म लगती है। ढीली ढाली धोती भी संभालता है तो फिर से लोग देश की बागडोर को कैसे संभाल पाएँगे। छठा प्रश्न है, कवि ने डफाली किसे कहा है और क्यों? कवि ने भारतीय उन लोगों को डफाली कहा है जो भारतीय वर्ण व्यवस्था को मानते हैं, क्योंकि ये लोग गुलामी करने के लिए ही जीते थे और जीते रहेंगे। अंग्रेजों की खुशामद करते तथा अपने स्वदेशी वस्तुओं की झूठी प्रशंसा करते। व्याख्या करना है। सातवां प्रश्न है, मनुज भारती देखो कोई सकल नहीं पहचान। उत्तर लिखेंगे, प्रस्तुत पाठ हमारे हिंदी पाठ्य पुस्तक गोधली भाग दो स्वदेशी शीर्षक कविता से लिया गया है। इस कविता में कवि बद्री नारायण चौधरी घनानंद प्रेमघन जी इस कविता में कवि ने बताया है स्वदेशी वस्तु हम भारतीयों के बीच से उठा जा रहा है। विदेशी विद्या, विदेशी बुद्धि के प्रभाव में हमारा चाल चलन, वेशभूषा, खान पान सब बदल गया है, पर विदेशी वस्तु की जो भावनाएँ हैं वह बढ़ती जा रही है। हम भारतीय विदेशी वस्तुओं के प्रयोग से इतने बदल गए हैं कि मनुज भारतीय देखूं देखी कोई सकत नहीं पहचान, अर्थात भारतीय मनुष्य को देखकर कोई नहीं पहचान सकता है कि यह भारतीय नागरिक है। ख अंग्रेजी रुचि गृह सकल वस्तु देह विपरीत। प्रस्तुत पाठ हमारे हिंदी पाठ्य पुस्तक गोधली भाग दो से लिया गया है, जिसके शीर्षक है स्वदेशी। इस पाठ में कवि बद्री नारायण चौधरी प्रेम घन जी प्रेम घन जी भारतीय लोगों के द्वारा स्वदेशी वस्तु के अनुपयोग को व्यर्थ हृदय लेकर होकर अंग्रेजी रुचि गृह सकल वस्तु देसी विपरीत, अर्थात अंग्रेजी वस्तु से रुचि बढ़ जाने के कारण हमारे घर की जो वस्तु है वो लोग नहीं देखते हैं, जो भारत के लिए विपरीत है।
आपके मत में स्वदेशी की भावना किस दोहे में सबसे अधिक प्रभावित करती है, स्पष्ट करें। हम लिखेंगे, प्रस्तुत पाठ हमारे हिंदी पाठ्य पुस्तक गोधली भाग दो से लिया गया है। पाठ का नाम स्वदेशी, जो कि एक कविता है। लेखक का नाम बद्रीनारायण चौधरी प्रेम घन है। हमारे मत में स्वदेशी की भावना सबसे अधिक प्रभावित तीसरे दोहे में हुआ है। पढ़ी विद्या परदेश की बुद्धि विदेश पाए, अर्थात अंग्रेजी शिक्षा और अंग्रेजी बुद्धि पाकर भारतीय लोगों को परदेसी चाल ढाल बहुत अच्छा लगता है। यह वीडियो आप न्यू Education Point के माध्यम से देख रहे थे। जय हिंद, जय भारत।